Good morning guys. तो आज आप लोगों के लिए एक ऐतिहासिक दिन होने वाला है। आज जो Ayodhya में होने जा रहे हैं, ऐसा आज तक कभी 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 भी नहीं हुआ है श्रमिकों के लिए। तो आप लोग वीडियो को पूरा अंत तक देखिए तो आप लोगों को पूरा समझ में आ जाएगा। और जो भी ये आया था न्यूज़ निकल, वीडियो क्लिप्स निकल के आया था, वो तो मैंने डाल दिया था, जो तिनसुकिया से निकल के आया था, असम प्रदेश के तिनसुकिया से निकल के आया था। और जो डिब्रूगढ़ से आया था वो अभी तक मिला नहीं है, अगर मिलेगा तो मैं ज़रूर डाल दूँगा। तो आज के वीडियो, आज के जो न्यूज़ निकल के आया उसके बारे में बात करते हैं, जो Ayodhya से निकल के आए हैं। तो चलिए उसके बारे में बात करते हैं। तो जिन्होंने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब किया है उन लोगों को बहुत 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 धन्यवाद। और जिन्होंने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उन लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, ताकि आगे भी आप लोगों को brmgss से रिलेटेड ऐसे ही छोटे बड़े अपडेट्स मिलती रहे। और आप लोगों को अगर कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी सवाल है, तो आप मुझे फेसबुक या इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहाँ पे मैसेज कर सकते हैं, मैं आप लोगों को ज़रूर सहायता करूँगा। तो चलिए आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं जो Ayodhya से निकल। तो आइए देखते हैं ये न्यूज़ क्या है जो Ayodhya से निकल के आया है। आज ही निकल के आया है ये न्यूज़ Ayodhya से। तो Ayodhya में क्या होने वाला है वो देखते हैं। तो इसमें कहा गया है कि ये एक ऐतिहासिक दिन होने वाला है, ये एक हिस्ट्री क्रिएट करने वाला है, क्योंकि आज तक श्रमिकों के लिए आज तक किसी ने ऐसा काम नहीं किया है। ये पहली बार होने जा रहा है श्रमिकों के लिए जो Ayodhya में आज होने वाला है। तो यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं। यहाँ पे हालांकि हिंदी में भी दिया गया है, हिंदी में आप लोग पढ़ लीजिएगा। ये हिंदी में लिखा हुआ है, मैं हिंदी का भी आपको यहाँ मैं दे रहा हूँ तो पढ़ लीजिएगा। मैं इंग्लिश वाला आप लोगों को पढ़ के सुनाने वाला हूँ। तो यहाँ पे लिखा गया है, dated 7th November 2022 is going to be the most important and historical day for Indian Railway Goods Warehouses Workers Union, in which wishes for the welfare of the workers and with their devotion, family members of the workers of the workers' union on the occasion of Shri Ram Utsav Deep lighting ceremony, 1 lakh Deep by the program of light has been put up. तो यहाँ पे लिखा गया है कि ये एक हिस्ट्री क्रिएट करने वाला है, ये एक ऐतिहासिक दिन होने वाला है जहाँ पे आज Ayodhya में श्रमिकों के लिए 1 लाख दीप जलाए जाएंगे, श्रमिकों के लिए, सिर्फ श्रमिकों के लिए। इसीलिए मैं आप लोगों से भी निवेदन करता हूँ कि आप लोग भी प्रार्थना कीजिए कि श्रमिकों के काम जल्दी से जल्दी हो जाए। और वहाँ पे तो वो लोग प्रार्थना कर ही रहे हैं 1 लाख दीप जलाकर। ये आज तक इंडियन हिस्ट्री में कभी नहीं हुआ है, ये पहली बार होने जा रहा है श्रमिकों के लिए, जो 1 लाख दीप जलने वाला है श्रमिकों के नाम पे। आप लोगों से यही रिक्वेस्ट रहा कि आप लोग भी प्रार्थना कीजिए ताकि श्रमिकों के उज्जवल भविष्य के लिए, उन लोग तो वहाँ पे कर ही रहे हैं 1 लाख दीप जला के श्रमिकों के लिए, फ्यूचर के लिए, हमारा फ्यूचर के लिए 1 लाख दीप जला रहे हैं। वहाँ पे उन्होंने मन्नत मांगेंगे वहाँ पे कि श्रमिकों का भविष्य उज्जवल हो, इसीलिए वहाँ पे दीप जलाएंगे। तो ये एक तरफ से मतलब इंडिया का बिगेस्ट हिस्ट्री होने वाला है, क्योंकि आज तक यहाँ पे लेबर्स के लिए ऐसा कभी कभी भी नहीं हुआ है जहाँ पे 1 लाख दीप जलाए जाएंगे। इसीलिए मैं अयोध्या वासी से कहूँगा कि आप लोग जितने भी वहाँ पे हैं, जितने भी लेबर्स हैं, आप लोग वहाँ पे शामिल हो जाइए और वहाँ पे जुड़ जाइए ताकि कोई कमी ना हो। तो यहाँ पे आगे लिखा है workers union welcomes the labour brothers who want to come to the birth place of Shri Ram in Ayodhya. After reaching the birth place of Ayodhya in your presence you give your moon to Indian Railway goods warehouses workers union. Thank you. तो यहाँ पे कहा गया है कि अगर आप लोग आना चाहता है राम के जन्मभूमि में, श्री राम के जन्मभूमि में Ayodhya में, तो आपका welcome है, आप लोग आ सकते हैं और आप लोग यहाँ पे दीप जला सकते हैं, ऐसा कहा गया है। तो अगर आप लोग जाना चाहते हैं तो आप लोग वहाँ पे जा सकते हैं। तो आज वहाँ पे दीप जलाने का कार्यक्रम होगा, सिर्फ श्रमिकों के लिए दीप जलाने का कार्यक्रम होगा। तो आप लोग अगर वहाँ पे उपस्थित रहेंगे अयोध्या वासी तो अच्छा होगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे कार्यकर्ता रहने वाले हैं। मनोरंजन कुमार जी तो वहाँ पे आ ही रहे हैं और बहुत बड़े बड़े लोग भी आएंगे वहाँ पे दीप जलाने के लिए, सिर्फ श्रमिकों के लिए दीप जलाने के लिए, और 1 लाख दीप जलाएंगे। तो बस यही न्यूज़ निकल के आया था जो Ayodhya से निकल के आया था। और वहाँ से अगर कोई भी न्यूज़ निकल के आता है तो मैं आप लोगों को अपडेट्स कर दूंगा। और कल Ayodhya में फिर से महासम्मेलन होने वाला है, श्रमिकों का सम्मेलन होने वाला है, और वहाँ से जो भी न्यूज़ निकल के आएगा वो भी आप लोगों को मिल जाएगा। ये हिंदी वाला देखिए, और ये यहाँ पे बैनर देखिए, यहाँ पे दिया गया है कि भारतीय रेलवे माल गोदाम संघ, यहाँ पे ये बैनर दिया गया है जो Ayodhya के तरफ से आयोजन किया गया था, आयोजन करने वाला है आज 7 नवंबर आज करने वाला है। तो आप लोग अगर जाने दिल है तो आप लोग वहाँ पे जा सकते हैं और वहाँ पे शामिल हो सकते हैं। या में जो दीप जलाने का कार्यक्रम करने वाला है वहाँ पे शामिल हो सकते हैं। बस यही था अपडेट्स, और जो भी अपडेट्स निकल के आएगा वो आप लोगों को मिल जाएगा।
आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे हो। अगर वीडियो अच्छा लगे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे रख दीजिए ताकि कोई भी छोटे बड़े अपडेट्स आप लोगों से मिस ना हो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you.